जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का अपने इस YouTube channel mobile Par School में। बच्चों आज के इस वीडियो पर हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं class 10th Hindi का एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्कृत का गद्यांश। देखिए ये आपका क्वेश्चन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि संस्कृत की आपकी तैयारी कैसी होनी चाहिए, किस प्रकार से संस्कृत में जो आपके श्लोक आते हैं, आपके गद्यांश आते हैं, उनका आप लोग संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कैसे करेंगे। तो बच्चों आज के इस वीडियो में मैं आपको ये जो पैसेज बताने वाला हूँ, या आप कह सकते हैं जो गद्यांश मैं आपको बताने वाला हूँ, ये बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। और अगर आप भी हिंदी में पंचानवे प्लस स्कोर करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इस गद्यांश को तैयार करके ही आप लोग जाइएगा। फरवरी में जो आपका एग्जाम होने वाला है 2024 की अगर बात करें तो ये आपका बिल्कुल 100% जो गद्यांश है ये आने वाला है, क्योंकि हर एक साल यही गद्यांश लगभग रिपीट होता है, ठीक है। जो भी पेपर के सेट आते हैं उनमें ये गद्यांश लगभग हर बार आता है। तो आज के इस वीडियो में इसको फुल सोल्यूशन के साथ में लाया हूं, कैसे आपको सोल्यूशन करना है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो बिल्कुल अंत तक बने रहिएगा, कॉपी में कैसे लिखना है वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता के रह जाऊंगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले इसको पढ़िए कि आपको कह क्या रहा है ये, ठीक है। इसके बाद हम लोग इसका संदर्भ करेंगे और हिंदी में अनुवाद कैसे करना है वो भी हम लोग जानेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर कह रहा है आपका गद्यांश कि ऐसा नगरी, इसको पहचानना पड़ेगा आपको, है ना, कि ये किस चैप्टर से है। ऐसा नगरी भारतीय संस्कृते संस्कृत भाषाया केंद्र स्थलम अस्ति। इत एवं संस्कृत वांग्मयं संस्कृतेश्च आलोकः सर्वत्र प्रसरत। मुगल युवराज दारा शिकोह अत्रागत। भारतीय दर्शन शास्त्राणां अध्ययनम् अकरोत्। सतेषां ज्ञानेन तथा प्रभावितः अभवत् यत् तेन उपनिषदम् उपनिषदाम् अनु अनुवादः पारसी भाषाया भाषायां कारितः। तो देखिए बच्चों यहाँ पर इस प्रकार से क्या दिया गया है, आपका एक गद्यांश है। अब क्वेश्चन आपसे जो board exam में आएगा वो पूछेगा कि निम्नलिखित गद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करिए, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा में आएगा। अब इसमें सबसे पहले आपको करना क्या होता है, देखिए आप इसको समझ गए। अब यहाँ पर आपको ये पहचानना है कि ये जो पैसेज उठा कर रखा गया है पेपर में हमारे, ये किस चैप्टर से है। जब आप लोग इतना पहचान लेंगे तो बहुत ही इजी तरीके से इसका आप कर देंगे। देखिए संदर्भ में लिखा क्या किया जाता है, ये आपका सबसे पहले हिंदी से दिया गया, जैसे इस प्रकार से आप लोग जो है किसी गद्यांश पद्यांश का जो है लिखते हैं उसी प्रकार से इसका भी संदर्भ लिखा जाता है, क्योंकि ये सात नंबर का लगभग आएगा, जिसमें से आपका ये दो नंबर तो इसका आपका संदर्भ का दिया जाएगा और बाकी का आपका जो पाँच नंबर है वो आपका हिंदी अनुवाद का रहता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये टोटल आपका कैलकुलेशन के साथ बनता है। देखिए इसमें आप आपको लिखना है कि प्रस्तुत गद्यांश, ठीक है, प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक या पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत, है ना, संस्कृत के, क्योंकि देखिए जो आपकी बुक है हिंदी, उसी में आपका एक पार्ट है संस्कृत और उसी से आपका ये पैसेज लिया जाता है, ठीक है। चाहे श्लोक की बात करें, श्लोक में भी आपको ऐसे सेम का जो है मतलब उतारना है, जो संदर्भ है ऐसे ही लिखना है, बस पाठ का नाम आपका चेंज होगा, पाठ का नाम आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो आप लिखेंगे यहाँ पर देखिए कि दिया गया गद्य या प्रस्तुत गद्यांश, ऐसा भी आप इसमें शुरू में लिख सकते हैं। तो प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत, ठीक है, वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है और इसमें वाराणसी के महत्व का वर्णन किया गया है। देखिए बच्चों यहाँ पर बताया क्या गया है, सबसे पहले ये समझिए, जो आपका ये पूरा का पूरा गद्यांश है, ठीक है, ये गद्यांश कहाँ से लिया गया, जो आपका संस्कृत में एक चैप्टर है जिसका नाम है वाराणसी, ठीक है, तो वाराणसी नामक पाठ से ये लिया गया है। और इस पूरे के पूरे जो पैसेज में जब मैं आपको हिंदी में इसका अनुवाद बताऊंगा अभी आपको, तो आप समझेंगे कि इसमें क्या किया गया है। इसका जो है जो काशी है, जो वाराणसी जिसे बोलते हैं आप लोग, तो वही उसके महत्व का वर्णन किया गया। टोटल वहां पर उसका जो है एक प्रकार से सुंदरता का वर्णन किया गया है इसके अंतर्गत, ठीक है। तो यही हमने यहाँ पर बताया कि दिया गया गद्य हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है और इसमें वाराणसी के महत्व का वर्णन किया गया है, ठीक है बच्चों। तो इतना आपको कर देना है। अब बात करें इसका हिंदी अनुवाद। देखिए हिंदी अनुवाद में थोड़ा समझिएगा, मैं आपको यहाँ पर थोड़ा समझाने का प्रयास करूंगा ताकि अगर आप समझ लेते हैं तो ये भूलता नहीं है। सबसे बड़ी बात यही होती है, कोई भी चीज़ आप लोग तैयार करें तो उसको ऐसे पढ़ना है कि वो भूले ना, क्योंकि अगर आप जो है उसको रट लेते हैं बच्चों तो बोर्ड परीक्षा में वह चीज़ें भूल जाती हैं। तो इसलिए रटने वाली चीज़ें आपको इस प्रकार से तैयार करनी है कि वो समझ में आपके आ जाएँ। जैसे कह रहा कि ऐसा नगरी, ऐसा का मतलब क्या होता है, यह नगरी मतलब नगर, है ना, यह नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषाएं केंद्र स्थलम अस्ति, मतलब यह नगरी भारतीय संस्कृति का मतलब भारतीय संस्कृति, संस्कृति जैसे कल्चर जिसे बोलते हैं, ठीक है। तो भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषाया केंद्र स्थलम अस्ति, यानी यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा, ठीक है, और क्या संस्कृत भाषा, भाषाया का मतलब यहाँ पर हो जाएगा भाषा का, ठीक है, केंद्र स्थलम अस्ति मतलब केंद्र स्थल मानी जाती है। जो आपकी ये क्या है वाराणसी जो है ये क्या है, ये भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है, क्योंकि संस्कृत भाषा यहीं से वेद पुराण जो भी हैं यहाँ पर ही आपके ज़्यादा ज़्यादा जो है उत्पन्न हुए हैं और यहाँ पर संस्कृत का बहुत ही महत्व है, ठीक है। तो ये आपका हो गया कि ये जो मतलब जो ये वाराणसी नगरी है ये क्या है, प्रमुख एक जो है संस्कृत भाषा का केंद्र है। इसके बाद है बच्चों इत एव संस्कृत वांग्मय संस्कृते आलोकः।
यानी बच्चों यहीं से देखिए इत एव का मतलब यहीं से संस्कृत वांग्मय संस्कृतेश, यानी यहीं से संस्कृत साहित्य और जो है संस्कृति का जो है प्रकाश उत्पन्न हुआ, या प्रकाश जो है सर्वत्र सभी जगह, सर्वत्र प्रसक्त मतलब सभी जगह क्या हो गया, फैला। इसके बाद है मुगल युवराज दारा शिकोह अत्रागत भारतीय दर्शन शास्त्राणा अध्ययनम अकरोत्, यानी कि मुगल युवराज जिसका नाम क्या है, दारा शिकोह। बच्चों क्या है, दारा शिकोह, मतलब जो मुगल युवराज दारा शिकोह है उन्होंने यहीं से अत्रागत मतलब यहाँ आकर, ठीक है, समझिए मुगल युवराज दारा शिकोह अत्रागत, यानी मुगल युवराज दारा शिकोह यहाँ आकर, अत्रागत मतलब यहीं आकर, कहाँ पर, वाराणसी में, ठीक है, आकर भारतीय दर्शन शास्त्राणा अध्ययनम अकरोत, मतलब उन्होंने यहीं आकर क्या क्या किया था, भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था, ठीक है, अकरोत मतलब किया था, ठीक है। अब इसके बाद बच्चों सतेषाम ज्ञानेन तथा प्रभावितम प्रभावितः अभवत् यत् तेन उपनिषदाम अनु अनुवादः पारसी भाषायां कारितः। मतलब अब इसके बाद देखिए सतेषाम मतलब वह उनके, ठीक है, सतेषाम ज्ञानेन तथा प्रभावितम, यानी वह उनके ज्ञान से ऐसा प्रभावित हुआ था, जो दारा शिकोह है मुगल युवराज, वह वहाँ के ज्ञान से ऐसा प्रभावित हुआ था कि क्या किया, अभवत यत् तेन उपनिषदाम अनुवादा पारसी भाषायाम करिता, मतलब इस प्रकार से वो जो है प्रभावित हुए थे कि उन्होंने जो है जो उपनिषद थे, ठीक है, जो संस्कृत में थे, उनका जो अनुवाद अनुवाद है वह पारसी भाषा में करा दिया, ठीक है। मतलब वह उनके ज्ञान से ऐसा प्रभावित हुआ कि उसने उपनिषदों का जो अनुवाद है वह फारसी में कराया। सबसे पहली बात तो यही है, क्योंकि देखिए किसी को कोई चीज़ पसंद आती है तो वो उसका बहुत ही विशेष तरीके से ध्यान करता है, ठीक है। तो यही यहाँ पर वो प्रभावित हुए थे मुगल युवराज दारा शिकोह, और उन्होंने उसका जो है संस्कृत में क्या किया, सॉरी पारसी भाषा, फारसी भाषा में अनुवाद करा दिया संस्कृत से, ठीक है। तो बच्चों इस प्रकार से आपको इसका जो है हिंदी अनुवाद लिखना, आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। बस इतना ही आप लिखेंगे, पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे, और बोर्ड परीक्षा में भी आपको ऐसे ही कॉपी पर लिख कर आना है। चलिए उम्मीद करेंगे कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।